दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वो है कॉटन क्रॉप, जिसको गॉसिपियम स्पीसीज भी बोलते हैं। तो अब हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो जैसे देखोगे कि इसको एक तरह से वाइट गोल्ड बोलते हैं, क्योंकि ये कमर्शियल क्रॉप में आती है, इसलिए इसको वाइट गोल्ड बोलते हैं। और काफ़ी वैल्यूएबल क्रॉप है, as a cash crop use करते हैं। और इसकी जो फाइबर है वो बहुत ही डिमांडिंग है। सो अप्रेजल फाइबर भी इसको बोलते हैं, किंग ऑफ अप्रेजल फाइबर। और आपको पता होगा कॉटन में बीटी कॉटन जो कि बैसिलस थुरिंजेंसिस मीन्स प्लांट बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा डेवलप की गई ट्रांसजेनिक क्रॉप है, जो कि इफ़ेक्टिव है अगेंस्ट the bollworm paste, जो कि कॉटन का एक बहुत ही डेंजरस कह सकते हैं पेस्ट है, उसके अगेंस्ट बीटी कॉटन को डेवलप किया गया। और इंडिया में देखोगे बीटी कॉटन का तो अबाउट 11.6 मिलियन हेक्टेयर एरिया है, और जिसका कह सकते हो मोर देन 95% जो कॉटन में कॉटन का एरिया इंडिया में है वो ग्रोन है बाय द बीटी कॉटन। ठीक है, अब हम बात अगर इसकी जैसे ओरिजिन की करें तो वो देखोगे इंडिया जो है इसका ओरिजिन प्लेस है। और एरिया और डिस्ट्रीब्यूशन की अगर हम बात करें तो एरिया में देखोगे इंडिया में सबसे ज़्यादा एरिया है, देन यूएसए है, देन चाइना है। और अगर हम यही बात प्रोडक्शन की करते हैं तो चाइना सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस करता है, देन यूएसए है, उसके बाद इंडिया है। इंडिया का एरिया में ज़्यादा है, बट प्रोडक्शन जो है उसका आप देख सकते हो कि थर्ड पोजीशन पे आता है। और इन विद इन इंडिया अगर हम बात करें तो एरिया सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में है, उसके बाद आपका आंध्र प्रदेश में है, उसके बाद गुजरात में है। और वही बात अगर हम प्रोडक्शन की करें तो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन महाराष्ट्र, देन आंध्रा, उसके बाद हरियाणा आता है। तो ये है about the area and production के बारे में। और अब इसकी हम ज़रा बॉटनी के बारे में बात करें तो जैसे ये मालवेशी फैमिली से है और बीट जो इसको कॉटन एनुअल क्रॉप कल्टीवेट करते हैं। और इसमें जो रूट सिस्टम है वो आपका टैप रूट सिस्टम है। और टू टाइप याद रखिए, इसमें टू टाइप ऑफ ब्रांचेज होते हैं, और है वन है मोनोपोडियल, दूसरा सेमपोडियल। जो मोनोपोडियल ब्रांचिंग है इसमें क्या होगा कि आपका जो मेन स्टेम है, सेंट्रल जो स्टेम है, वो उसका जो ग्रोथ होता रहेगा। जैसे अभी मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ यहाँ पर, ये जो मेन स्टेम है सेंट्रल, इसका ग्रोथ होता रहेगा थ्रू आउट, ठीक है। और जो ऑक्सिलरी बड्स निकलेंगे वो फ्रॉम द लीफ से। ये जो है मोनोपोडियल है। अब सेमपोडियल में देखोगे आप, उसमें क्या होगा, आपका ये जो सेंट्रल पॉइंट है इसका ग्रोथ कुछ देर बाद स्टॉप हो जाएगा और जस्ट लीफ के अपोजिट से एक दूसरी ब्रांचिंग होगी, वो देन अगेन बन जाएगी मेन आपका स्टेम।
ठीक है, यहाँ पर भी देख सकते हो जैसे मोनोपोडियल ब्रांचिंग है और है सेम्पोडियल ब्रांचिंग। ठीक है, इस पैटर्न में देख सकते हो कि इसमें जो सेंट्रल जो स्टेम है वो कंटिन्यूसली ग्रो होता रहेगा थ्रू आउट द, और उसमें आपका ये एक्सिलरी बड्स निकलते रहेंगे, उनमें ब्रांचिंग होती रहेगी। ठीक है, याद रखना जो मोनोपोडियल में है आपका जो मेन जो सेंट्रल मेन स्टेम होगा उसका ग्रोथ थ्रू आउट होता रहेगा, लेकिन जो सेम्पोडियल में है देख सकते हो कि जैसे मेन स्टेम जो ग्रोथ था उसका कुछ देर बाद उसका ग्रोथ स्टॉप हुआ, देन जो, अ, उसमें दूसरी जो एक्सिलरी, अ, बड्स से जो स्टेम्स निकले वो देन वहाँ फ्यूज़न होके वो फिर मेन स्टेम का काम करना स्टार्ट कर देते हैं, फिर वहाँ पर उनका ग्रोथ होता रहता है। ठीक है, लेकिन इस केस में क्या है, जो मेन जो सेंट्रल पॉइंट है उसका ग्रोथ थ्रू आउट होगा, लेकिन इसमें जो मेन पॉइंट मेन स्टेम होता है उसका ग्रोथ कुछ देर बाद सीज हो जाएगा और वो जो एक्सिलरी बेड्स, बड्स निकलेंगे उनमें से जो उनकी लेटरल ब्रांचिंग होगी वो फिर फ्यूज़ होके वो उनका ग्रोथ होता रहता है। तो ये डिफरेंस है, मोनोपोडियल में सेंट्रल स्पाइक का हमेशा ग्रोथ होता रहेगा, इसमें कुछ आफ्टर सम टाइम और जो, जो मेन स्टेम होता है उसका ग्रोथ सीज हो जाता है। तो ये डिफरेंस है मोनोपोडियल और सिम्पोडियल ब्रांच। तो ये दोनों पैटर्न जो है आपके किस में पाए जाते हैं, आपके कॉटन में इस टाइप के ब्रांचिंग पैटर्न पाए जाते हैं। वो अगर हम देख लें इसकी, अ, क्लासिफिकेशन के बारे में तो देखोगे ट्वेंटी टू, ट्वेंटी स्पीसीज हैं कॉटन में, जिसमें से ओनली फोर जो है कल्टीवेटेड हैं। जैसे पहला आप देख सकते हो कि गॉस्पियम अर्बोरियम और गॉस्पियम हर्बेसियम, ये क्या है, डिप्लॉयड हैं, दो डिप्लॉयड जिनका क्रोमोसोम नंबर ट्वेंटी सिक्स है। ठीक है, and this two are known as the desi cotton और ओल्ड वर्ल्ड कॉटन और एशियाटिक कॉटन, इन दोनों को बोल सकते हो। हिर्स्यूटम है और बारबाडेंस है। एक ये जैसे हिर्स्यूटम क्या है, ये आपका टेट्राप्लॉइड है, ठीक है, और बारबाडेंस भी ये भी टेट्राप्लॉइड है। ठीक, इनका क्रोमोसोम नंबर 52 है और इसको अमेरिकन कॉटन बोलते हैं हिर्स्यूटम को। और ये बारबाडेंस जो है ये हाई फाइबर लेंथ इसका जो है हाईएस्ट होता है 3.6 से 5 सेंटीमीटर। तो याद रखिएगा ये दोनों जो कॉटन है इनको ओल्ड वर्ल्ड कॉटन भी बोलते हैं और ये दोनों डिप्लॉयड हैं और ये दोनों जो हैं आपका टेट्राप्लॉइड है, हिर्सुटम और बारबाडेंस। और इंडिया ही एक ऐसी कंट्री है जहाँ पर ये चारों जो है आपको मिल जाएंगे एज ए कमर्शियल कल्टीवेशन, आपको इन चारों का मिलेगा। जैसे आप देखोगे एरिया की बात करोगे तो सबसे ज़्यादा 40% एरिया जो कवर बाई हाइब्रिड है, और हिर-, जिसमें आपको हिर्स्यूटम जो है 36% और बारबाडेंस, अ, अरबो, सॉरी, अर्बोरियम जो है वो 16%, आपका हर्बेसियम जो है 8% और बारबाडेंस का सबसे कम एरिया 0.2% एरिया जो कि कवर्ड है। सबसे जो ज़्यादा एरिया वो किसका है, आपका हाइब्रिड कॉटन का है। ठीक है, अब यहाँ हम कुछ वैरायटीज़ की बात कर लें, जैसे, अ, गॉस्पियम अर्बोरियम जो है इसका दो इंपॉर्टेंट वैरायटी है, एक है लोहित और एक है बिरनार। ठीक है, हर्बेसियम का देख लोगे दिग्विजय है और संजय है। और हिर्सुटम में देखोगे गंगा नगर अगेती है, बीकानेरी नरमा है एंड महालक्ष्मी है। और इसी तरह बर्बाडेंस में ये देख लो सुवीन है, सुजाता है। और इसके साथ सुजाता के साथ एक स्पेशल चीज़ है कि याद रखिए ये first spinning variety of Egyptian cotton release in India है सुजाता। और ये जो एम सी यू फाइव है हिरस्यूटम की एक्स्ट्रा लॉन्ग स्टेपल वैरायटी है। अब हम बात कर लें हाइब्रिड वैरायटीज़ के बारे में, तो हाइब्रिड जैसे एच फोर है, ये फर्स्ट कमर्शियल हाइब्रिड वैरायटी है कॉटन का। याद रखिए एच फोर जो है फोर ये फर्स्ट कमर्शियल हाइब्रिड है कॉटन का। और इसका डेवलप कैसे हुआ, जब क्रॉस किया गया जी सिक्सटी सेवन अमेरिकन नेक्टरलेस का, इन दोनों के क्रॉस से एच फोर हमारा डेवलप हुआ। कहाँ पर, बाई गुजरात में हुआ 1970 में बाई सी टी पटेल, ठीक है। और ये क्या है, इंट्रा हिर्सुटम है, मीन्स हिर्सुटम में का ही है इन दो, दो वैरायटियों का आप देख सकते हो, इसलिए इसको इंट्रा हिर्सुटम, गॉसिपियम हिर्सुटम का एक इंट्रा क्रॉस है। इन मीन्स हिर्सुटम के बीच में ही इन दो वैरायटियों का क्रॉस किया गया है, तो दैट्स वाई ये इंट्रा हिर्सुटम वैरायटी क्रॉस है। और वारालक्ष्मी याद रखना, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हो हिर्सुटम और बारबाडेंस, तो ये इंटर स्पेसिफिक हो गया। इंटर स्पेसिफिक मीन्स दो स्पीसीज के बीच में, और जब सेम स्पीसीज के बीच में उसको क्रॉस कराया जाए तो उसको बोलते हैं इंट्रा। तो जो हिर्सुटम स्पीसीज है, इसका हिर्सुटम के साथ हिर्सुटम का जब क्रॉस कराया गया तो इसका जो एग्जाम्पल आपको मिलेगा यहाँ पर हाइब्रिड फोर। तो याद रखिएगा जो इंट्रा स्पेसिफिक है वो कौन सा है, एच फोर है। वारालक्ष्मी इंटर स्पेसिफिक है। और ये जो वारालक्ष्मी है release from the US Dharwad से इसको रिलीज किया गया। और उसके बाद मारू है, विकास है, राज है, एच एच सिक्सटीन है, ये फर्स्ट हाइब्रिड है हिर्सुटम का राजस्थान में, ठीक। उसके बाद सविता है, सूर्या है, ये सब इंट्रा स्पेसिफिक हाइब्रिड हैं ऑफ हिर्सुटम का। Means inside hirsutum hirsutum cross कराया गया तो इनका जो है इन दो वैरायटियों का डेवलपमेंट हुआ था, मीन्स ये इंट्रा स्पेसिफिक हैं, ठीक है। तो ये थे अबाउट द हाइब्रिड वैरायटीज, जैसे एच फोर, बारह लक्ष्मी, मारू, विकास, राज, एच एच सिक्सटीन और सविता और सूर्या, ये सब आपकी हाइब्रिड वैरायटीज़ हैं। अब हम बात कर लेते हैं डिलिनेटिंग एंड डिफ्यूजिंग का, इसके बारे में क्या है। ये डिलिनेटिंग और डिफ्यूजिंग करते किससे हैं, concentrated H two S O four को यूज करते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड को। रेशियो क्या होता है, ratio of acid to cotton देखोगे, एसिड वन पार्ट रहेगा और टेन पार्ट आपका सीड रहेगा। करते क्यों हैं, इस हेल्प ग्रेडिंग ऑफ सीड में हेल्प करता है। उसके बाद ये हाइबरनेट जो इंसेक्ट्स होते हैं, हाइबरनेटेड इंसेक्ट, उनको किल करता है। और डिजीजेज और पैथोजेंस जो उस पर हैं तो उनको भी ये किल करेगा। और फाइनली जब आपका जब इन सब चीज़ों का किलिंग हो जाएगा तो सीड की क्वालिटी इंप्रूव हो जाएगी, सो इजी टू सोइंग हो जाएगा और जर्मिनेट रैपिडली, अच्छी तरह से जर्मिनेशन आपका होगा। तो मेन प्रोसेस यही है ड्रिलिंग का पर्पज़ की जर्मिनेशन इफिशियंसी को बढ़ाना। उसके पीछे यह है कि उसकी ग्रेडिंग अच्छी हो जाएगी, आपका जो हाइबरनेटिंग इंसेक्ट्स हैं वो किल हो जाएंगे एंड डिजीज एंड पेट्स जो होते हैं वो किल हो जाते हैं। और करते किससे हैं? सल्फ्यूरिक एसिड से। रेशियो क्या होता है? वन इस टू टेन का। वन पार्ट जो आपका एसिड होगा और टेन पार्ट आपका सीड रहेगा। अब अगर हम देख लें सीड रेट की बात कर लें तो देसी कॉटन का जो सीड रेट है वो आपका 10 से अट्ठारह, टेन टू एटीन के जी है और जो इसकी स्पेसिंग है sixty seven point five to thirty centimetre spacing पे इसको शो करते हैं। और इसी तरह अमेरिकन कॉटन की बात करोगे तो 15 से 25 इसका है, ज़्यादा लगता है, स्पेसिंग सेम है। और हाइब्रिड की अगर बात करोगे तो हाइब्रिड के केस में टू टू थ्री के जी ही आपका सीड लगता है, लेकिन देख सकते हो स्पेसिंग जस्ट बहुत ही ज़्यादा हो जाती है, हंड्रेड इंटू सिक्सटी सेंटीमीटर होती है। और प्लांट पॉपुलेशन की बात करोगे तो fifty to eighty thousand vary करता है, लेकिन एवरेज अगर बात करोगे तो sixty six thousand plant is the ideal. और फॉर बीटी के लिए one to one point five K G he seed sufficient है और टेन थाउजेंड प्लांट्स पॉपुलेशन आपको मेंटेन करनी होती है बीटी के केस में। अब हम बात कर लें अगर, अ, सोइंग टाइम की, तो याद रखना नॉर्थ इंडिया में जो इसकी फर्स्ट फोर्टनाइट ऑफ मई जो है, अभी, अ, मई का जो फर्स्ट फोर्टनाइट है वो काफ़ी आइडियल है। और सेंट्रल इंडिया में इसका जो है last week of June to the first week of July, that is the ideal, थोड़ी लेट होती है। और तमिलनाडु में बात करोगे तो सितंबर टू लेके अक्टूबर में इसकी सोइंग होती है। So this were all about the cottons. मैंने जो इस वीडियो में डिस्कस, फर्स्ट पार्ट में वीडियो डिस्कस किया, और रिमेनिंग जो पोर्शन है अब हम जो करेंगे डिस्कस वो नेक्स्ट जो कमिंग वीडियो आएगा। तो वीडियो कैसा है इसका कमेंट करके बताइएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप न्यू हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इसी तरह के वीडियो के, अ, अपडेट के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए।